Zaika with rajni में आप लोगों का स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं काकोड़े की सब्जी और ये सब्जी इतनी टेस्टी बनती है कि आप हर बार यही रेसिपी बनाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम पाँच सौ ग्राम kakoda लेंगे और इसे अच्छी तरह से काट लेंगे और उसके बाद हम इसे बारीक बारीक काटेंगे। यदि आप चाहें तो इसे राउंड शेप में भी काट सकते हैं। यदि आपका kakoda थोड़ा सा पका हुआ हो तो आप इसके बीज को रिमूव कर सकते हैं, क्योंकि बीज थोड़े टाइट रहते हैं। तो यहाँ पर मुझे कुछ मतलब कि यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि मुझे कुछ कच्चे वाले भी काकोड़े मिले, तो मैंने जो कच्चे वाले हैं वो अलग सेपरेट कर दिए और जो ज़्यादा <clears throat> बीज वाले हैं वो मैंने अलग कर दिए हैं। तो मैं इसके अलग बीज कर दूँगी। तो सॉरी, मेरा थोड़ा गला बैठा हुआ है। तो अब हम इसके अंदर अपना ये अलग से जो अपन कच्चे कच्चे हैं वो सेपरेट कर देंगे। अब इसके अंदर जो मोटे थे वो मैंने इसके बीज निकाल दिए हैं। अब हम बनाएंगे ग्रेवी। तो मैंने यहाँ पर दो टमाटर लिए हैं और दो ही हम लेंगे प्याज। तो अब हम प्याज को लेंगे। तो यहाँ पर अगर आप प्याज नहीं खाएं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो प्याज और डाली है और साथ ही साथ मैंने इसके अंदर यहाँ पर दो ग्रीन चिलीज़ डाली है और मैंने यहाँ पर इसके अंदर एक इंच अदरक का डाला है। तो अब हम इसका एक महीन सा पेस्ट बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे, जो हमने kakoda काटा है उसके अंदर हम एक चम्मच बेसन डालेंगे। साथ ही साथ बेसन डालने के बाद हम डालेंगे इस पे नमक अपने स्वाद अनुसार। यहाँ मैंने आधी चम्मच डाला है। साथ ही साथ हम एक चम्मच इसके अंदर धनिया पाउडर डालेंगे और हम एक चम्मच इसके अंदर डालेंगे लाल मिर्च और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद ताकि जो सारा जो मसाला है वो एक साथ इसके अंदर पूरा फ्लेवरफुल हो जाए। तो अब हम इसको एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में हम दो चम्मच इसके अंदर ऑयल डालेंगे और ऑयल डालने के बाद हमें क्या करना है, अब हम तेल को थोड़ा गर्म करेंगे और जो हमने काकोड़े को जो अच्छी तरह से मिक्स किया है वो इसको हम मंदी आंच में इसको अच्छी तरह से भून लेंगे ताकि ये अच्छी तरह से भून जाए और एकदम करारे करारे सी जो काकोड़े की सब्जी बने। तो हम इसको अलग एक अलग पैन में रख लेंगे और इसको मंदी आंच में धीरे धीरे चलाते रहेंगे। साथ ही साथ हम दूसरी गैस के अंदर एक कढ़ाई और रख लेंगे और उसमें हम डालेंगे दो चम्मच तेल डालेंगे। और तेल डालने के बाद हम क्या करेंगे, तेल डालने के बाद हम थोड़ा सा इसके अंदर मतलब एक पिंच हम इसके अंदर डालेंगे हींग। और जैसे ही हींग तड़कने लगे तो हम डालेंगे एक चम्मच इसके अंदर जीरा पाउडर। तो जीरा जैसे ही चटकने लगे, जैसे ही क्रैकल करने लगे, तो हमने जो टमाटर और प्याज का जो पेस्ट बनाया है वो पेस्ट हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। तो जैसे ही हमारा आप देख रहे होंगे जैसे ये ब्राउन होने लगे तो अब हम इसके अंदर हमारा पेस्ट ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से चलाएंगे।
और इसे कंटिन्यूसली चलाएंगे। साथ ही साथ हम दूसरी जो हमारा जो काकोड़े की सब्जी जो हम बना रहे हैं वो भी चलाते रहेंगे ताकि वो जले नहीं। और उसके बाद ये इसको हम रख देंगे। अब हम इसके अंदर कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। तो देखिए हम बीच बीच में इसको भी चला रहे हैं ताकि ये नीचे से लगे नहीं। तो हमने जो फ्लेम है वो नीचे हमने देखो जो फ्लेम है वो धीरे कर रखी है। तो अब हम क्या करेंगे, अब ये हमारा जो ये जो पेस्ट बन रहा है ये अच्छी तरह इसमें बॉयल आने लगा है। तो अब बॉयल आते ही हम इसके अंदर डालेंगे कुछ स्पाइसेस। तो यहाँ मैंने अपना जो भी धनिया है, तो मैंने यहाँ पर लाल मिर्च डाली, तो मैंने एक चम्मच इसके अंदर लाल मिर्च पाउडर डाला है। साथ ही मैंने इसके अंदर एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है और हम आधी चम्मच इसके अंदर कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। और साथ ही साथ हम डालेंगे वन फोर्थ चम्मच इसके अंदर हल्दी पाउडर और हम डालेंगे नमक। तो नमक हम इसमें अभी बाद में डालेंगे। इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे और इसको अच्छी तरह से तब की तब तक मिलाएंगे जब तक कि ये अच्छी तरह से ये पूरा मिक्स ना हो जाए। तो आप देख रहे होंगे मैं इसे कंटिन्यूसली चला रही हूँ, कंटिन्यूसली इसको मिलाने के लिए चला रही हूँ। और अब देखिए कितना अच्छा इसका मिक्स हो चुका है। तो जैसे अभी मिक्स होने लगा है, आप देख रहे होंगे इसमें अभी भी बॉयल आने लगा है। अब बॉयल आने से पहले हम इसके अंदर डालेंगे नमक, ऐड करेंगे। तो जो हम नमक था, क्योंकि हम पहले वाले जो काकोड़े में हम उसमें भी नमक ऐड कर चुके हैं कि हम इसका भी ध्यान रखना है। तो अब इसको थोड़ा ढक के रख लेते हैं ताकि ये अच्छी तरह से पक जाए। अब हम ये हमारी ग्रेवी देखेंगे। तो आप देख रहे होंगे ग्रेवी में से जो जो मसाला है वो बाहर ऊपर तेल के रूप में बाहर आ रहा है। तो अब हम क्या करेंगे, दही करेंगे। तो हम दही को अच्छी तरह से फेंट लेंगे। तो मैंने टू टेबल स्पून इसमें दही लिया है और दही को अच्छी तरह से चलाएंगे और हम इस ग्रेवी के अंदर डाल देंगे। और ग्रेवी में डाल करके इसको तब तक चलाएंगे ताकि ये फटे नहीं। तो सबसे अच्छा ये है कि हम तेज़ आंच में रखें इसको ताकि ये जो दही है वो इसमें फटे नहीं। तो इसको चलाएंगे अच्छी तरह से। आप देख रहे होंगे इसे कंटिन्यूसली मैं चला रही हूँ ताकि यहाँ पर ये फटने की कोई दिक्कत ना आए। अब हम इसके अंदर नमक ऐड करेंगे। मैंने यहाँ वन फोर टेबल स्पून नमक डाला है क्योंकि हम काकोड़े के अंदर पहले ऑलरेडी नमक डाल चुके हैं। तो यहाँ आप नमक अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा, पर आप कम डालोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फिर मैंने इसे फिर ढकने को रख दिया है। तब तक करेंगे जब तक कि जो तेल है ऊपर ना छोड़ दे। अब देखिए हमारा kakoda बिल्कुल तैयार हो चुका है, बिल्कुल ही जैसे क्रिस्पी हो गया है एकदम। तो हम ये जो क्रिस्पी सा जो हमने kakoda बनाया है जो, तो अब kakoda बिल्कुल तैयार हो गया है। तो हम अपनी जो गैस है जहाँ पर हमने ग्रेवी बनाई है उसमें ये जो kakoda है वो ऐड कर देंगे। तो चलिए अब हम देखते हैं अपनी ग्रेवी की तरफ। हम देखते हैं कि देखिए कितना अच्छा कलर आ गया है और जो तेल है ऊपर आ चुका है पेस्ट के ऊपर। तो अब हमारा जो kakoda बनाया है हमने जो, तो इसको हम अच्छी तरह से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि जो सारा फ्लेवर है काकोड़े के अंदर आ जाए, बहुत ही टेस्टी बने। आप देख रहे होंगे कि ये सारा एकदम इसके अंदर बिल्कुल एक लिपट सा गया है ये, तो बहुत ही टेस्टी बनता है। और आप चाहें तो काकड़ काकोड़े को तल के ही बना सकते हो। तो मैंने इस तरह से बनाया, ये बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ज़रूर ट्राई करना एक बार। आप चाहे रोटी के साथ, पूरी के साथ, किसी के साथ खाएं, बहुत ही अच्छी रेसिपी बनती है ये। तो आप देख रहे होंगे कि अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देंगे। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा वन फोर टेबल स्पून इसके अंदर गरम मसाला ऐड कर दिया है और फिर इसे अच्छी तरह से चलाएंगे। तो अब इसको चलाएंगे तो हमारा kakoda जो बिल्कुल तैयार हो चुका है, बिल्कुल बन चुका है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, ऐसे बन चुका है तो अब हम इसको दोबारा एक बार, ताकि इसमें अच्छा सा अच्छा सा कलर आ जाए। अब फिर हम इसको उगाड़ के देखेंगे। देखिए आप कितना अच्छा आगे पीछे कितना अच्छा रंग सा आ गया है। तो अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो देखिए कितनी अच्छी रेसिपी बन गई है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो tata bye bye, next video में मिलते हैं।